हेलो, हाय, आदाब, welcome, सत श्री अकाल एंड आप सबका बहुत बहुत स्वागत है INCREDIBLE DAILY TAROT में। कैसे हैं आप लोग? होप आप सब लोग अपनी लाइफ में बहुत खुश हैं, अपनी पॉजिटिविटी को रेज कर रहे हैं, अपनी सेल्फ ग्रोथ पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। आज मैं आप लोगों के लिए एक डिटेल रीडिंग लेके आई हूँ, आप लोगों की favourite topic current feelings of your person, जिसके लिए भी आप सोच करके इस रीडिंग तक पहुँचे हैं। वो हो सकता है आपका कोई लव इंटरेस्ट हो, हो सकता है कोई कॉलीग हो, कोई फ्रेंड हो, उनकी करंट फीलिंग मैं आज इस रीडिंग में देखूंगी। तो चलिए रीडिंग को शुरू करते हैं कि किस एनर्जी में है आप जिसको सोच करके इस रीडिंग तक पहुंचे हैं, उनकी करंट एनर्जीज क्या है। चलिए रीडिंग को शुरू करते हैं। आप लोग पॉजिटिव रहिए, प्लीज़ divine गाइड करें, प्लीज़ divine गाइड करें। मेरे व्यूअर्स जिस भी पर्सन का सोच करके इस रीडिंग तक पहुंचे हैं उनकी करंट फीलिंग्स हमें बताएं, प्लीज़ divine गाइड करें। किस एनर्जी में है मेरे व्यूअर्स के जो भी पर्सन है वो किस एनर्जी में है अभी इस वक्त में, प्लीज़ divine गाइड करें। मुझे इस कार्ड के डेक से ना थोड़ा हेवीनेस फील हो रहा है, थोड़ा सा मुझे ऐसे नॉर्मली ये कार्ड्स बहुत ही लाइट वेट होते हैं, लेकिन मुझे थोड़ा हेवी लग रहा है। हो सकता है आप जिस भी पर्सन के लिए सोच करके इस रीडिंग तक पहुंचे हैं, हो सकता है उनकी अभी करंट एनर्जीज बहुत हेवी हो। चलिए देखते हैं रीडिंग में क्या आता है। प्लीज़ divine गाइड करें। आप लोग प्लीज़ बैकग्राउंड में नॉइज़ को थोड़ा इग्नोर कीजिएगा, कोई पास में ऑकेशन चल रहा है, शायद शादी हो सकता है, I don't know. Please divine guide करें। एक कार्ड पॉप आउट हुआ है, 8 of cups. Please divine guide करें। मेरे व्यूअर्स जिस भी पर्सन के लिए देखना चाहते हैं उनकी करंट फीलिंग्स उनका बताएं, प्लीज़ divine गाइड करें। The lovers, 3 of cups, 5 of pentacles, 7 of swords, emperor, the fool, 9 of wands, Knight of wands, king of cups, 6 of cups, 6 of pentacles and bottom of the deck temperance. Okay, तो आपके जो पर्सन है, होप आपको कार्ड्स विजिबल है, मैं थोड़ा कैमरा एडजस्ट कर लेती हूँ। चलिए, आप जिस पर्सन के लिए देख रहे हैं वो हो सकते हैं वाटर साइन, हो सकते हैं अर्थ साइन, हो सकते हैं एयर साइन, एंड हो सकते हैं फायर साइन। चारों के चारों साइन मौजूद हैं। 12 की 12 राशियां इस रीडिंग में मौजूद है। जेमिनाई, एरिस, बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी आई है इनकी। ओके, तो पहला ही जो मैं देख रही हूँ, किसी सिचुएशन से ये पर्सन मूव ऑन करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। किसी सिचुएशन में, चलिए मैं कार्ड्स को आज डिटेल में रीडिंग करती हूँ, क्या divine हमें गाइडेंस देते हैं पूरा देखते हैं। किस सिचुएशन से ये मूव ऑन करते हुए दिखाई दे रहे हैं, प्लीज़ divine. चलिए मैं छोटे डेक से देखती हूँ, आसानी होगी उसमें। प्लीज़ divine गाइड करें, किस सिचुएशन से ये पर्सन मूव ऑन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। प्लीज़ divine गाइड करें, किस सिचुएशन से मूव ऑन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। प्लीज़ divine गाइड करें। एक कार्ड पॉप आउट हुआ है, एस ऑफ पेंटाकल्स, इसमें भी टेम्परेंस आया है। प्लीज़ divine गाइड करें। दो कार्ड पॉप आउट हुआ है, एक आया है Hierophant and second King of Swords. Okay, देखिए सिचुएशन ये है कि ये पर्सन अभी कुछ ऑब्स्टेकल की वजह से अपनी love लाइफ से मूव ऑन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। जिनके साथ उनकी खुशी है, जिनके साथ वो रहना चाहते हैं, उस सिचुएशन से वो मूव ऑन करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। एस ऑफ पेंटाकल्स, वो न्यू बिगिनिंग कर रहे हैं जिस सिचुएशन में अभी वो हैं, पॉसिबली थर्ड पार्टी के साथ वो न्यू बिगिनिंग करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। वहाँ पे एक बैलेंस क्रिएट करना चाहते हैं अपनी लाइफ में, लॉजिकली सोच रहे हैं। एंड मुझे जो दिखाई दे रहा है ये थर्ड पार्टी इनके स्पाउस हैं। टोटली यहाँ पे जो एनर्जी आई है वो स्पाउस है इनके, और उस सिचुएशन में बैलेंस क्रिएट करने के लिए हो सकता है वहाँ पे कुछ अनबैलेंस हो गया था सिचुएशन, बैलेंस क्रिएट करने के लिए एक नई तरीके से वो वहाँ पे शुरुआत कर रहे हैं। चलिए देख लेते हैं लवर्स क्यों आया है। प्लीज़ divine गाइड करें, प्लीज़ divine गाइड करें, लवर्स क्यों आया है, प्लीज़ divine गाइड करें। Queen of Swords, please divine lovers को क्लैरिफाई करें, please divine, please divine lovers को क्लैरिफाई करें। King of Wands and the Sun. मुझे और दो कार्ड्स चाहिए, प्लीज़ divine गाइड करें, लवर्स कार्ड को और क्लैरिफाई करें, please divine.
दो कार्ड्स आए हैं, इसमें भी Ace of Wands and Two of Pentacles. देखिए मुझे जहाँ तक दिखाई दे रहा है ये पर्सन हो सकता है इनके बच्चे हो, एक छोटा बच्चा या एक छोटा बॉय की एनर्जी यहाँ पे आ रही है। तो लवर्स में मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पे देखिए Queen and King of Swords आया है, कपल एनर्जी है, डेफिनेटली ये पर्सन मैरिड है और इनका बच्चा भी है। तो इस सिचुएशन में वो अपनी लव लाइफ से मुंह फेर करके अपनी फैमिली की तरफ पूरी तरह से फोकस्ड है। ओके, सॉरी कोई दरवाजे पे आ गया था। तो आपके पर्सन अभी जो है अपनी फैमिली में पूरी तरह से फोकस्ड हैं, उस तरफ न्यू बिगिनिंग करना है, इसी पे उनका पूरा कंसंट्रेशन है। लेकिन ये सब होते हुए भी कहीं ना कहीं वो कंपेयर कर रहे हैं अपने जो स्पाउस है उसके साथ आपकी, वो चाहे ना चाहे वो कंपेयर कर रहे हैं दोनों में, और दोनों में वो कंपैरिजन करके वो थोड़ा कंफ्यूज स्टेट में मुझे दिखाई दे रहे हैं, जगल कर रहे हैं अभी भी सिचुएशन में। मुझे इस रीडिंग में जो भी दिखाई दे रहा है थर्ड पार्टी कोई सिचुएशन नहीं, मुझे कोई फैमिली मेम्बर और मोस्ट प्रोबेबली मुझे 90% मुझे जो चांसेस दिखाई दे रहे हैं ये पर्सन जो थर्ड पार्टी है ये उनके स्पाउस है। Three of Cups, definitely third party यहाँ पे प्रेजेंट है एंड कुछ सेलिब्रेशन उनके लाइफ में चल रही है ऐसा दिखाई दे रहा है। With this Five of Pentacles मुझे यहाँ दो एनर्जी चैनल हो रहा है। एक है कि एक्सट्रीम मिसिंग फीलिंग वो आपके लिए रखते हैं, एक्सट्रीम मिसिंग फीलिंग जो किसी सिचुएशन में आपके साथ कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। अगर उनके फैमिली में कोई सेलिब्रेशन चल रहा है तो उस सेलिब्रेशन में भी वो आपको मिस कर रहे हैं। एंड मुझे जो दिखाई दे रहा है इनका कुछ फिनेंशियल लॉस भी मुझे दिखाई दे रहा है, या तो लॉस या फिर फिनेंशियली इनका कोई ग्रोथ नहीं हो रहा है, लाइफ में कोई ग्रोथ नहीं हो रहा है, इस टाइप की एक एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। चलिए मैं फाइव ऑफ पेंटाकल्स को भी क्लैरिफाई कर लेती हूँ। प्लीज़ divine गाइड करें। फाइव ऑफ पेंटाकल्स क्यों आया है? प्लीज़ divine गाइड करें। फाइव ऑफ पेंटाकल्स क्यों आया है? प्लीज़ divine गाइड करें। फाइव ऑफ पेंटाकल्स क्यों आया है? क्लैरिफाई करें please Five of Pentacles card को। एक कार्ड पॉप, दो कार्ड एक्चुअली पॉप आउट हुआ है। एक है Three of Pentacles and Queen of Cups. Totally ये बंदा अभी टोटली पूरी तरह से खुद को सरेंडर कर दिए हैं अपनी फैमिली के ग्रोथ के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए पूरी तरह से अपनी फैमिली को समर्पित जो बोलते हैं ना वैसा है। क्वीन ऑफ कप्स अपने इमोशंस को वो दबा रहे हैं, जो भी इमोशन है, चाहे वो खुश हो वहाँ पे उस सिचुएशन में खुश ना हो, लेकिन अपने इमोशंस को पूरी तरह से एक साइड में कर दिए हैं। प्लीज़ divine गाइड करें। एक और कार्ड दें। फाइव ऑफ पेंटिकल्स क्यों आया है? प्लीज़ divine गाइड करें।
King of Cups, Queen of Cups and King of Cups. Extreme missing feeling है। यहाँ पे मुझे जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पे मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि आप भी अपने इमोशंस को कुछ हद तक कंट्रोल किए हैं या फिर उनको बिल्कुल भी शो नहीं करते हैं आप अपने इमोशंस। और उनके दिल में आपके लिए बहुत ज़्यादा प्यार है, मिसिंग फीलिंग है, उनको फैमिली के लिए करना पड़ रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा आपके लिए प्यार वो फील करते हैं, अपने इमोशंस को दबा भी रहे हैं। एंड मुझे जो ये इमोशंस दबाने की एनर्जी जो दिखाई दे रही है ना, वो मुझे आपके और आपके पर्सन दोनों की तरफ से ही दिखाई दे रही है। ओके, चलिए अब देख लेते हैं सेवन ऑफ सोर्ड्स क्यों आया है उनकी एनर्जी में। सेवन ऑफ सोर्ड्स क्यों आया है? प्लीज़ divine गाइड करें, प्लीज़ divine गाइड करें। सेवन ऑफ सोर्ड्स क्यों आया है? Page of Pentacles, the Tower and Two of Swords. आपके पर्सन का जो ये फैमिली लाइफ है ना, इस फैमिली लाइफ में कुछ टावर मोमेंट आया था, कुछ टावर मोमेंट आया था। पेज ऑफ पेंटिकल्स, उधर में वो एक स्टेबिलिटी दे रहे हैं अपने स्पाउस को, लेकिन अभी भी वो कंफ्यूज्ड है कि उस तरफ उनको जाना चाहिए कि नहीं। Okay, let me clarify this tower card please divine. एक सिचुएशन मुझे और भी दिखाई दे रहा है कि टावर आप दोनों के रिलेशन में किसी रीज़न से आया हो और इसलिए वो अपने स्पाउस को चूज़ कर लिए हैं, आपकी तरफ बिल्कुल मुंह मोड़ करके अपने स्पाउस को चूज़ कर लिया है। प्लीज़ divine गाइड करें। दो कार्ड आए हैं, नाइन ऑफ पेंटिकल्स, ओह चार कार्ड आ गए, Nine of Pentacles, Devil, Seven of Cups and Eight of Wands. इस पर्सन का आपके लिए जो नज़रिया है ना, वो बहुत ही पॉजिटिव है। आपके लिए जो थिंकिंग है, आपको वो एक ऐसी लेडी मानते हैं जो पूरी तरह से अबंडेंट है, एक आप आए बाहर आई, इस टाइप की एक एनर्जी आप में वो देखते हैं, आपकी ऑरा से वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड है, इस टाइप की एक एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। बट इस इंसान की मुझे जो दिखाई दे रही है, कुछ एडिक्शन भी हो सकती है। मुझे बहुत तरह की एडिक्शन हो सकती है, लेकिन मुझे यहाँ पे ऐसी भी वाइब्स आ रही है कि इस पर्सन का एडिक्शन थोड़ा बहुत फ्लर्ट करना, एक फ्लर्ट करना, कुछ ऑप्शंस, मतलब किसी सीरियस रिलेशनशिप में ना जा करके कुछ दिनों के लिए किसी के साथ रहना रिलेशनशिप में, इस टाइप की। एंड मुझे ये पर्सन थोड़ा सेक्सुअली एडिक्टेड लगते हैं मुझे थोड़ा, मतलब इनमें ये चीज़ मुझे दिखाई दे रहा है। और ये जो थर्ड पार्टी है उनसे ये फिजिकल अट्रैक्शन भी फील करते हैं, ऐसा नहीं है कि ये नहीं है। तो आप दोनों में जो टावर आया, डेफिनेटली आप अभी भी उनके दिल में ऐसी जगह पे हो जिस जगह पे आपके कंपैरिजन में और कोई है नहीं, इस टाइप की एक एनर्जी में वो आपको देखते हैं। लेकिन उस जो टावर मोमेंट आया था, उस टावर मोमेंट के लिए वो अपने अदर ऑप्शंस को भी एक्सप्लोर करने में लग गए, जिसमें से एक डेफिनेटली उनके स्पाउस हैं या फिर मैरिज पक्की हो गई है, इस टाइप की हो सकती है। लेकिन मुझे ज़्यादातर यहाँ पर आपके पर्सन मैरिड लग रहे हैं। तो उस तरफ उनका झुकाव चला गया और उस तरफ वो एक न्यू बिगिनिंग करने के लिए पूरी तरह से अभी डेडिकेटेड हैं। एम्पेरर अपने इमोशंस को वो पर्सन अभी पूरी तरह से सप्रेस किए हुए हैं कि मुझे इमोशंस के साथ नहीं रहना, मुझे लॉजिकली सोचना है, इमोशंस जाए तेल लेने, इस टाइप की एक एनर्जी में आपके पर्सन है। फुल केयरलेसली बिना कुछ सोचे वो उस तरफ में अपनी फैमिली की तरफ में पूरी तरह से एक न्यू बिगिनिंग की एनर्जी में है। इस पर्सन का एक और चीज़ भी दिखाई दे रहा है। देखिए ये कलेक्टिव रीडिंग है तो हो सकता है कि बहुत सारी एनर्जीज कैच करते हो, तो जितनी आपसे मैच कर रहा है उतनी एनर्जी अपने पास रखे। हो सकता है बाकी एनर्जीज किसी और की होगी। आपके पर्सन में ये जो बदलाव है, ये जो एक न्यू बिगिनिंग थर्ड पार्टी के लिए इतना झुकाव, न्यू बिगिनिंग करना है, ये सब, ये किसी डर के कारण भी मुझे दिखाई दे रहा है। किसी से वो बहुत डरते हैं, या फिर अपनी फैमिली से या फिर अपने मैरिड पार्टनर से इनको बहुत ज़्यादा डर है। कुछ मैनिपुलेशन, क्योंकि मुझे यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स का भी कार्ड आया था, तो मैनिपुलेटिव लेडी कोई इनके लाइफ में है जो इनको बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करती है। नाइट ऑफ वॉन्ड्स, चलिए नाइट ऑफ वॉन्ड्स को भी क्लैरिफाई कर लेते हैं। नाइट ऑफ वॉन्ड्स किस तरह का एक्शन, प्लीज़ divine गाइड करें। किस तरह का एक्शन, किसके तरफ एक्शन, प्लीज़ divine गाइड करें। आपके पर्सन का एनर्जी जो है अभी बहुत डिस्ट्रक्टेड एनर्जी में है, बहुत ही। मुझे कार्ड शफल करते हुए ही समझ आ रहा है कि ये पर्सन एक सेकंड में ये सोच रहे हैं, दूसरे सेकंड में दूसरा कोई कुछ सोच रहे हैं। ये इनको पूरी तरह से अपने सोच पे भी काबू नहीं है और क्या करे, ये करने से उधर लॉस होगा, वो करने से इधर लॉस होगा, इस टाइप की एक एनर्जी में बहुत ओवर थिंक कर रहे हैं। एक कार्ड पॉप आउट हुआ है, seven of wands, the hermit and six of swords. देखिए ये पर्सन को ये लगता है कि अगर ये आपके पास आए, अगर इस दोनों सिचुएशन में से आपको चूज़ करे तो उनको मेहनत बहुत करनी पड़ेगी इस रिलेशनशिप में, और जिस मेहनत से वो बहुत घबराते भी हैं, जो भी आपकी तरफ आने से उनको जो कुछ भी फेस करना पड़ेगा उधर, उस चीज़ से वो बहुत घबराते हैं। डर इसी चीज़ का मुझे दिखाई दे रहा है। तो उनको ये बहुत ईजी लगा कि आपसे मूव ऑन करके वो थर्ड पार्टी में चले जाए। फिलहाल की एनर्जी में ऐसा ही दिखाई दे रहा है। हर्मिट मोड पे है, सेल्फ love की बहुत कमी है, दूसरों के लिए अपने ज़िंदगी को दाव पे लगाना या दूसरों के लिए अपनी खुशियाँ ना देखना, इस टाइप की एक एनर्जी में वो पर्सन है। लेकिन ये सब करते हुए भी उनको प्यार बहुत फील होता है। चलिए मैं देख लेती हूँ क्या ये जो प्यार है वो किसके लिए फील होता है। किंग ऑफ कप्स किसके लिए उनको इतना प्यार फील होता है। बात को समझिएगा, अगर ये प्यार आपके थर्ड पार्टी के लिए था तो उनको इतनी कन्फ्यूजन ही नहीं होती। दो सिचुएशन में जो जगल कर रहे हैं, जो दो सिचुएशन में अभी भी उनके सब कुछ होते हुए भी उनको दो सिचुएशन में जगल करना पड़ रहा है, कंफ्यूज्ड है, तो डेफिनेटली थर्ड पार्टी से अगर प्यार होता तो वो दूसरे के बारे में नहीं सोचते। चलिए किंग ऑफ कप्स का मैं निकाल लेती हूँ, प्लीज़ divine गाइड करें। सिक्स ऑफ कप्स, देखिए यहाँ भी सिक्स ऑफ कप्स एंड यहाँ भी six of cups, double confirmation, the lovers and page of cups. प्यार आपसे बहुत करते हैं। देखिए मैं कार्ड शो कर देती हूँ। सिक्स ऑफ कप्स, उनको लगता है ये एक जो कनेक्शन है आपके साथ उनका, ये कोई नॉर्मल कनेक्शन नहीं है, बहुत पास्ट लाइफ कनेक्शन उनको फील होता है, एक माइंड बॉडी सोल का कनेक्शन उनको फील होता है, डिवाइनली गाइडेड कोई रिलेशनशिप उनको फील होता है। एंड पेज ऑफ कप्स, उनके पास ऑफर करने के लिए बहुत कुछ नहीं है, बहुत ही इमेच्योर। जब उनको कुछ ऑफर करना हो, कुछ अपना प्यार दिखाना हो, अपनी स्टेबिलिटी दिखाना हो, तो उनकी एनर्जी बहुत इमेच्योर मुझे दिखाई दे रही है। तो उनके पास अभी आपको ऑफर करने के लिए कुछ नहीं है। यहाँ भी सिक्स ऑफ कप्स, बहुत प्यार की फीलिंग्स है, it's a past life connection, past life strong connection मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है। एंड अल्टीमेटली वो एक चीज़ चाहते हैं, ये पर्सन एक चीज़ चाहते हैं कि ये थर्ड पार्टी भी रहे, ताकि वो थर्ड पार्टी के साथ भी जस्टिस करेंगे एंड आपके साथ भी एक बैलेंस बना के चले जिससे उनको सुकून मिले। देखिए ओवरऑल एनर्जी में भी टेम्परेंस कार्ड आया है, तो उनका जो अभी इतना सब कुछ होने के बाद अल्टीमेटली जो चीज़ है, अल्टीमेटली यही है कि वो मूव ऑन करना चाहते हैं। अगर एक लाइन में बताना चाहूँ, वो आपसे मूव ऑन डेफिनेटली करना चाहते हैं, डेफिनेटली मूव ऑन करके वो थर्ड पार्टी के साथ एक न्यू बिगिनिंग करना चाहते हैं, लेकिन वहाँ पर उनको क्या मिल रहा है, कन्फ्यूजन, थोड़ा हार्ट ब्रेक, पजल्ड इंसान दिखाई दे रहे हैं। एंड इन सब का जो सिचुएशन है, ये सब करके उनको अल्टीमेटली क्या हो रहा है कि मुझे बैलेंस बनाना है, मुझे थर्ड पार्टी को भी रखना है एंड आपको भी रखना है। ये देखिए, अब ये पर्सन अगर आपके पास आता भी है, it's up to you कि इस पर्सन को आप एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं, क्योंकि मुझे इतने रीडिंग में, इतनी डिटेल्स मैंने आज रीडिंग की है, उनकी एनर्जी में मुझे कहीं भी ये नहीं दिखा कि वो थर्ड पार्टी को छोड़ने वाले हैं। अगर ये थर्ड पार्टी में बिल्कुल खुश नहीं है तो प्रॉपरली एक्शन लेके आपके पास आए, ये ऐसा कुछ नहीं है, ये थर्ड पार्टी को भी रखेंगे एंड बैलेंस करके आपको भी रखेंगे। एंड मेरा एक पर्सनल गाइडेंस ये है, किसी भी मैरिड पर्सन के साथ बहुत ज़्यादा सीरियस मत होइए, क्योंकि ये जो पर्सन है, जो भी मैरिड पर्सन होते हैं वो अल्टीमेटली आपके साथ कुछ दिन रहेंगे, फिर अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ तो डेफिनेटली अपने स्पाउस को ही चूज़ करेंगे। उनको सोसाइटी का भी डर होता है, उनको फैमिली का भी होता है, तो अल्टीमेटली आपके साथ ही इनजस्टिस होगा। तो it's up to you कि आप किसको चूज़ करते हैं एंड चूज़ वाइजली, क्योंकि आज आप जो चूज़ करेंगे उसका रिजल्ट ही आपको कल मिलेगा।
तो ये था आपके पार्टनर की currentfeelings. आज मैंने बहुत डीपली आपके पर्सन की currentfeelings की रीडिंग की है। होप आपको कुछ क्लैरिफिकेशन, कुछ गाइडेंस ज़रूर मिला होगा। अगर रीडिंग को आप पसंद किए हैं, अगर रीडिंग से आपको कुछ गाइडेंस मिला है तो प्लीज़ रीडिंग को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को भी subscribe ज़रूर कीजिए एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। टिल then अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए एंड आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको किस टॉपिक पे रीडिंग चाहिए। मैं डेफिनेटली उस टॉपिक पे रीडिंग आप लोगों के लिए लाऊंगी। तो अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। बाय।